यहां नमाकुआ कमिलियन शिकार कर रहा है और पिरिंगी एडर को शिकार करने की नई जगह चाहिए रेत के इस उंसान समंदर में छाव बहुत कीमती है और ये छोटी छोटी ज़ाडियां एडर के छिपने और शिकार करने के लिए बिल्कुल सही जगह है ये कई घंटों यहां तक के कई दिनों तक छिपा रह सकता है जब तक के कोई बेखबर शिकार धूप से बचने के लिए पास ना आ जाए जैसे ये शवल सनौटेड लिजर्ड या इसके चक्कर में इसके इलाके में आई पांच मादाओं में से कोई एक ये चैल चबीला गर्मी से बचने के लिए कमाल का नाच दिखाता है हर बार टांगों की उल्टी जोड़ी उठा कर ये रेट से जुलसने से बचा रहता है लेकिन इसकी डांस पार्टी में एक खतरनाख दुश्मन घुसाया नामि विरेगिस्तान में कुछ ही परिंदे जिन्दा रह सकते हैं लेकिन इन ट्राक ट्राक चैट्स के लिए शिकार करने की बिलकुल सही जगय है लिजर्ड बहुत तेज हैं लेकिन ट्राक ट्राक उड़ सकते हैं ये परिंदे आम दोर पर छोटे कीडे मकोडों का शिकार करते हैं इसलिए इतने बड़े रेप्टाइल के शिकार में साथधानी बरतने की जरूरत है सत्तर डिगरी सेल्सियस की जुलस्ती हुई रेत पर जब भागने का कोई मौका ना हो तो हमला कर देना ही कभी कभार बचाव का सबसे अच्छा उपाय होता है अपना मुह खोल कर ये ज्यादा खतरनाक दिख रहा है और ये परिंदे को भगानी की कोशिश कर रहा है ये ज्यादा देर तक ऐसा नहीं कर सकता इसे मौका मिलते ही भाग जाना चाहिए लिजर्ड के पास एक आखरी उपाए भी है इसकी बेल्चे जैसी मजबूत थूथन खोदने के लिए बिल्कुल सही है जिससे ये रेत के अंदर घुज गया ट्रैक ट्रैक ने अंदाजे से कुछ हमले किये लिकिन लिजर्ड दिख नहीं रहा है इसलिए ये उसके दांतों की चपेट में आ सकता है इससे परिंदा हिचकी चाने लगा और शवल स्नौटिड लिजर्ड मौके का फाइदा उठा कर भाग निकला ट्रैक ट्रैक ने हार मान ली ये यहां अकेला शवल स्नौटिड लिजर्ड नहीं है इसका ध्यान खाने पर है शवल स्नौटिड लिजर्ड अपनी सारी नमी अपने खाने से हासिल करते हैं और ये रसीला कॉक्रोच बिलकुल सही सावित होगा लेकिन इसे भी शिकारी ने देख लिया है ट्रैक ट्रैक में मौके का फाइदा उठाया इस बार कोई जवावी हमला नहीं हो पाया क्योंके परिंदे ने शिकार को उठा कर तुरंत रेट पर पटक दिया एक और फीमेल शवल स्नाउटेड लिजर्ड खतरे पर नजर रख रही है ये यहाँ ज्यादा देर तक नहीं ठिकने वाली नहीं तो ट्रैक ट्रैक की मादा इसे ढूंड लेगी ये चिपने की जगह की और भागी लेकिन इस जाड़ी में पहले से कोई माजूद है परिंगी आडर का सबर काम आया शरीर के आकार की तुलना में इसके जहर के दांट काफी बड़े हैं जिससे इसका जहर शिकार के शरीर में काफी अंदर पहुँच जाता है मादा लिजर्ड ज्यादा दूर नहीं जा पाएगी पाएगी पाएगी